Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे assessment worksheet number ten for class six, विषय विज्ञान है। और ये वर्कशीट आपके लिए twenty ninth of December two thousand twenty one के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो वर्कशीट है प्यारे बच्चों, उसमें हमें कुल ट्वेंटी मार्क्स के जो है क्वेश्चंस दिए गए हैं, ठीक है। और इन ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन में आपके फर्स्ट सेकंड जो क्वेश्चन है वो दो अंक के हैं, थर्ड फोर्थ भी जो है वो तीन अंक के हैं और पांचवा छठा क्वेश्चन आपका पाँच पाँच अंक का है। तो हम देख लेते हैं एक बार। देखिए आपके जो है टोटल कितने क्वेश्चन हैं, three four five and six, total आपके सिक्स क्वेश्चन हैं और सिक्स के सिक्स क्वेश्चंस को हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। पहला जो प्रश्न है वो है आवास क्या है, मरुस्थल और जलीय जीवों के दो दो उदाहरण दीजिए। तो आवास क्या है बच्चों, वह क्षेत्र या स्थान जहाँ कोई भी जीव रहता है उसे क्या कहलाता है, वह उसका आवास कहलाता है, ठीक है। कोई भी जीव जहाँ पर भी रहता है, जहाँ पर भी उसके रहने के लिए सूटेबल कंडीशन है, वो क्या कहलाएंगे, उसका आवास कहलाएंगे। जैसे रेगिस्तान, मरुस्थल और जलीय जीवों के उदाहरण देने हैं तो मरुस्थलीय के रेगिस्तान के उदाहरण क्या हो जाएंगे, ऊंट है, रेत बिल्ली है, और जलीय के हो जाएंगे मछली और ऑक्टोपस, ठीक है, ये आप लिख देंगे। दूसरा प्रश्न है सजीवों के कोई दो लक्षण लिखिए। तो सजीवों के कोई दो लक्षण हो जाएंगे। पहला है जीवित जीवों को भोजन, वायु और जल की आवश्यकता होती है, और दूसरा है जीवित जीव जो है वो क्या कर सकते हैं, वृद्धि कर सकते हैं। इसके अलावा आप लिख सकते हो सांस ले सकते हैं, ठीक है, बच्चे पैदा कर सकते हैं, बहुत सारी जो है गुण है ना हमने पढ़े थे, तो ये आप लिख सकते हो। तीसरा जो प्रश्न है, दो निर्जीव वस्तुओं के नाम लिखिए जो सजीव वस्तुओं के लक्षण दर्शाते हैं। तो दो निर्जीव वस्तुओं के नाम आपको लिखने हैं जिनके अंदर सजीवों के गुण दिखाई देते हैं। तो ऐसे कौन से दो हो सकते हैं, बस और कार जो है ये निर्जीव चीज़ों के उदाहरण हैं क्योंकि वो सांस तो लेते नहीं हैं, लेकिन कुछ उनमें लक्षण ये ऐसे हैं कि जो सजीवों के लिए भी होते हैं, जैसे कि ये चल सकते हैं, आप कार भी चल सकती है, बस भी चल सकती है। उसके अलावा कार्य करने के लिए उन्हें भी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो जैसे हम खाना खाते हैं हमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है, वैसे ही उन्हें भी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। और वो क्या खाते हैं, वो तेल पीते हैं, है ना, जिससे उन्हें ऊर्जा जो है वो मिलती है। नेक्स्ट देखिए नंबर फोर है, अनुकूलन से आप क्या समझते हैं, उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। तो अनुकूलन क्या होता है, अनुकूलन जो है वो एक कोई भी जो जीव होता है, जीव की शारीरिक या व्यवहारिक विशेषता है। अनुकूलन क्या है बच्चों, एक जीव की शारीरिक या व्यवहारिक विशेषता है जो किसी जीव को आसपास के वातावरण में बेहतर ढंग से जीवित रहने में मदद करती है, ठीक है। तो जो है किसी भी जीव की जो है ये एक ऐसी विशेषता है जो जहाँ पर भी वो रहता है वहाँ पर उसको रहने में मदद करती है। जैसे मछली के अंदर क्या होते हैं, मछली के अंदर गलफड़े होते हैं जो उसको पानी में सांस लेने के लायक बनाते हैं, तो ये उसके जो है अनुकूलन हो गया। नेक्स्ट देखिए, नंबर पाँच है, कैक्टस और ऊँट जो है मरुस्थल में जीवित रहने के लिए किस प्रकार के लक्षण अपनाते हैं? तो कैक्टस और ऊँट में कौन कौन से ऐसे गुण होते हैं जो उसको वहाँ के रहने के लायक जो है वो बनाते हैं? तो कैक्टस जो है निम्नलिखित विशेषताओं के कारण रेगिस्तान में जीवित रहने में सक्षम है। तो कौन कौन सी ऐसी विशेषताएं हैं जिससे कैक्टस जो है वहाँ रहने में सक्षम है? एक तो इसकी जड़ें जो है कैसी होती हैं, इसकी जड़ें लंबी होती हैं और इसकी पत्तियां वो क्या है, कांटों के रूप में होती हैं, ठीक है। और इसका तना जो है, तना मोम की मोटी परत से ढका होता है ताकि पानी जो है वो क्या हो सके, पानी वो ज़्यादा उसका लॉस ना हो, ठीक है। तो वो जो है उससे ढका हुआ होता है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, अब दिया गया है ऊंट के बारे में। अब ऊंट के क्या क्या लक्षण होते हैं? एक तो होते हैं ऊंट के पैर लंबे होते हैं जो कि उससे गर्मी को, गर्मी से उसको बचाते हैं। दूसरा, ऊंट बड़ी मात्रा में पानी पी सकता है और इसे शरीर में जमा कर सकता है, ठीक है। तो ऊंट क्या कर सकता है, बड़ी मात्रा में पानी को पी सकता है और उसे जो है स्टोर करके भी रखता है ताकि उसके अंदर पानी की कमी ना हो और बहुत बहुत दिनों तक जो है वो पानी पिए बिना रह जाता है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, समझाइए कि घास के मैदानों में रहने वाले जानवरों को जीवित रहने के लिए गति क्यों महत्वपूर्ण है। तो जो घास में रहने वाले जानवर हैं उनके लिए जो है, उनके लिए जो गति है, गति यानी उनकी जो चाल है वो बहुत स्पीड से वो भागते हैं, क्लियर। तो ऐसा क्यों ज़रूरी है? तो घास के मैदानों में शेर और बाघ जैसे शिकारियों से जानवरों को छिपने के लिए बहुत कम पेड़ होते हैं, इसलिए इन जानवरों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचने और अपने शिकारियों से बचने के लिए तेज़ भागना पड़ता है। तो तेज़ भागना पड़ता है और यही कारण है कि जो है उनकी गति जो है वो उनके लिए ज़रूरी है अपने आप को बचाने के लिए, ठीक है। तो ये थी बच्चों आपकी आज की साइंस की असेसमेंट वर्कशीट। आई होप सभी बच्चों को सारे क्वेश्चंस क्लियर हैं। कोई भी डाउट है बच्चों तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। So thanks for watching students, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वर्कशीट के साथ। Take care students, bye bye.